आपके साथ प्रामीला नजड आते हैं दिली की खबर दिली के से मर्विन केजिवाल के जनता दरवार में एक सक्स को बंदुक की गोली के साथ गिरफतार किया गया खबर है सौबर सुबर सबर 11 बज़े का जब केजिवाल के घर आयोजी जनता दरवार में एक सक्स के पर्स से 32 बोर का जिन्दा कार्दुस बरामत किया गया है सक्स की पहचान 38 साल के मुहम्मद इम्रान गिरफतार किये गये हैं यह सक्स सीलंपूर का रहने वाला है वह 12 अन्य इमाम और मौलवी के साथ दिल्ली वक वार्डर में कारेरत कर्मियों की सैलरी बढ़ाने का अनुरोद करने के सिल्सले में जनता दरवार में घुसा था यह सक्स सीलंपूर का रहने वाला है वह 12 अन्य इमाम और मौलवी के साथ दिल्ली वक वार्डर में कारेरत कर्मियों की सैलरी बढ़ाने का अनुरोद करने की सिल्सले में जनता दरवार में घुसा था मुख्यमंत्री आवास पर गहन जाच के दोरां सुरक्षा कर्मियों को इम्रान की पर्स से 32 बोर की एक जिन्दा गूली कार्डूस मिली गिरिस तारी के बाद उससे दिल्ली पुलिस को सौप दिया गया इविल लाइंग्स पुलिस थाने में उसकी खिलाफ आमर्स एक्ट के तहट F.I.R. दर्च कराया गया पुलिस इसकी जाच कर रही है कि कौन से मकसर से जनता दरवार में कार्डूस लेकर गया था इस बीज सोंबार को दिल्ली विधान सबक विशेई शत्र के पहले दिन मुख्य मंत्री अर्विन के जरिवाल पर मिर्ची अटैक पर जम कर चर्चा होई दिल्ली सरकार के ग्रह विभाग के मंत्री सतेंद्र जैन ने सदन में दिल्ली की विगड़ती कानून वेवस्ता पचिंता जताई और सदन पलट पर सरकारी संकर प्रस्ताव भी रखा इस मौगे पर मुख्य मंत्री के जिवालें परधान मंत्री पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर परधान मंत्री मोधी दिल्ली के मुख्य मंत्री को सुरक्षा नहीं दे सकते तो उन्हें इस्तीफा दे दना चाहिए दिल्ली की कबर में बसक्तनाई मुझे दिल्य जाज़त नमश्रा